Hello everyone, welcome to our YouTube channel. हमारा आज का सेशन उन स्टूडेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है जो BHU से एमकॉम परस्यू करना चाहते हैं। बेसिकली BHU की वेबसाइट पे एक नोटिफिकेशन आई है रिलेटेड टू पीजी काउंसलिंग। अब अगर ऐसे देखा जाए तो CUET की तरफ से अब तक एमकॉम का सेकंड एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं किया गया। जिन स्टूडेंट्स का एग्ज़ाम स्किप हो गया था, छूट गया था, उनका एग्ज़ाम 30 जून को कंडक्ट होना है। बट उसके पहले ही BHU ने अपने पोर्टल पे काउंसलिंग सेशन स्टार्ट कर दिए हैं और अगर आप BHU के लिए इंटरेस्टेड हो तो आपको ये फॉर्म फिल करना होगा। जनरल कैटेगरी के लिए जो फीस है वो भी वन थाउजेंड है, तो नो डाउट बहुत ज़्यादा फीस है। एंड अगर देखा जाए तो अभी तक इनका रिजल्ट भी नहीं आउट हुआ, तो ये काउंसलिंग किस बेसिस पे करेंगे हमें नहीं पता, क्योंकि काउंसलिंग तब हो, होती है जब आपका रिजल्ट आ जाता है, कट ऑफ लिस्ट आ जाती है, तो उसके अकॉर्डिंग ये काउंसलिंग स्टार्ट करते हैं। बट अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आपको ये फॉर्म फिल करना ही होगा। एंड ये फॉर्म फिल करने का जो प्रोसेस है वो हम बता दें कि सबसे पहले आप लोग लॉगिन करना B H U online dot in पे। उसके बाद इनकी वेबसाइट पे जा करके आप देखना, जब स्क्रॉल करोगे तो आपको post graduation programme that is PET registration में एक ऑप्शन दिखेगा। ये देखो लिखा है ना क्लिक फॉर रजिस्ट्रेशन, तो यहाँ आपको क्लिक करना है। एंड इस पर क्लिक करते ही ये पोर्टल ओपन हो जाएगा, जिससे आप काउंसलिंग के लिए फॉर्म फिल कर पाओगे। अब इसमें देखो कुछ पॉइंट्स मेंशन किए हुए हैं, जो पॉइंट्स रेलेवेंट है वो हम बता दें। लिखा है कि candidates date of birth, gender, category claim and the selection of PG program should be the same जो कि आपने nta एंट्रेंस एग्जाम में, that is CUET entrance exam में डाला था, वही चीज़ आपको यहाँ पे भी डालनी है, ठीक है। फिर आगे लिखा है कि candidates must safely keep their NTA application number, registration for BHU will be based on the NTA application number. तो जो एप्लीकेशन नंबर आपका पहले था वही आपको यहाँ फिल करना है। Next is candidate must keep ready a scanned copy, चाहे जेपीईजी चाहे पीडीएफ में। एक पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ चाहिए, सिग्नेचर टाइप चाहिए, टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, यूजी की marksheet, birth certificate and other relevant documents, जैसे कि कास्ट से रिलेटेड। सिंपली अगर आप जनरल कैटेगरी से नहीं अदर कैटेगरी से, तो आपको फिर अपना कास्ट सर्टिफिकेट दिखाना होगा, income certificate, TC migration and CC, ये सारे सर्टिफिकेट्स आप लोग तैयार रखना in the form of JPEG और PDF. Next is candidate must be prepared to pay the registration fee online before filing up the registration form. Registration process has several steps including payment of the registration fee for PG program. सब देखो ये नॉन रिफंडेबल है, तो जैसा कि हमने पहले बताया कि काउंसलिंग प्रोसेस तब स्टार्ट होता है जब आपका रिजल्ट आ जाता है, आपको पता होता है कि हाँ ठीक है आपके सिलेक्शन होने के चांसेस हैं, तो उसके बेसिस पे आप ये फॉर्म फिल करते हो। बट करंट ईयर में ये किस बेसिस पे ये फॉर्म फिल कराएंगे हमें नहीं पता। Next, candidates must read, understand and familiarize themselves with the NTA PG information bulletin, NTA public notice, BHU information bulletin, admission guidelines and before proceeding with the registration. The following links can be accessed for the same. तो अगर आपको किसी की भी इंफॉर्मेशन चाहिए, सब तो हमने ऑलरेडी चैनल पे अपलोड किया हुआ था, जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स था वो डिस्कस भी किया हुआ था, तो ये देखने की आपको कोई रिक्वायरमेंट नहीं है।
The basic eligibility for admission in PG is based on the following. सबसे पहला तो नो डाउट जो आपका एंट्रेंस टेस्ट हुआ है उसके बेसिस पे होगा, जो nta का स्कोर आएगा उसके बेसिस पे एडमिशन होगा, क्या सब्जेक्ट आपको स्टडी कर किया है आपने ग्रेजुएशन लेवल पे, और जो भी आपका ग्रेजुएशन लेवल पे परसेंटेज और स्कोर है। क्योंकि कई बार क्या होता है कि जब दो स्टूडेंट के मार्क्स सेम होते हैं तो फिर किसके बेसिस पे सिलेक्शन होता है, जिनका ग्रेजुएशन में मार्क्स ज़्यादा हो, ठीक। Next, candidates must carefully check their age eligibility for the specific courses from the BHU information bulletin uh, before applying. And last date registration की क्या है, सिक्सटीन्थ जुलाई। तो जो भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट्स हैं सिंपली यहाँ पे आप लोगों को टिक करना है, आप लोग टिक करोगे और उसके बाद ना जो भी आप लोगों का एप्लीकेंट लॉगिन था जिससे आपने cuet का फॉर्म फिल किया था उसी के बेसिस पे यहाँ लॉगिन कर लेना, ठीक है। यूज़र आईडी पासवर्ड डाल देना, जो एप्लीकेशन नंबर है फॉर्म का एंड जो आपका पासवर्ड है उसके थ्रू आप ये फॉर्म फिल कर सकते हो। फॉर्म फिल करने के लिए जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड थे वो हमने बता दिए एंड फीस भी हमने बता दी कि जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए वन थाउजेंड फीस है। तो ये काउंसलिंग फॉर्म आप लोगों को फिल करना ज़रूरी है अगर आप BHU से एमकॉम परस्यू करना चाहते हो तो। हाँ, ये है कि इस बार प्रोसेस थोड़ा उल्टा है क्योंकि हर बार क्या होता था कि रिजल्ट आता था, कट ऑफ लिस्ट आता था और उसके बेसिस पे आपको काउंसलिंग फॉर्म फिल करना होता था। बट करंट ईयर में काउंसलिंग फॉर्म पहले पहले फिल करना है और किस बेसिस पे एडमिशन होगा, किस बेसिस पे ये काउंसलिंग करेंगे, इसका अभी कोई आइडिया नहीं है। जैसे इनकी तरफ से कोई इन्फॉर्मेशन आएगी, नोटिस आएगी, तो उसके बारे में ज़रूर अपडेट करेंगे अपने चैनल पर। तो प्लीज़ आप लोग लास्ट डेट का वेट मत करना कि सिक्सटीन्थ ऑफ जुलाई तक, क्योंकि ये फॉर्म अवेलेबल है तो तब तक का वेट मत करना, जो भी इंटरेस्टेड है फॉर्म फिल कर लेना। हाँ, और जिन स्टूडेंट्स का अभी तक cuet का पेपर कंडक्ट ही नहीं हुआ है, जिनका थर्टीएथ जून को कंडक्ट होना है, वो आफ्टर थर्टीएथ जून ये फॉर्म ज़रूर से फिल कर लेना अगर आपको BHU में एडमिशन लेना है तो। अगर आप लोगों को स्टिल कोई डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। उसके अलावा देखो हेल्पलाइन नंबर भी है, आप इस हेल्पलाइन नंबर पर भी कॉल कर सकते हो अगर आपकी कोई भी फर्दर क्वारी हो तो। एंड अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लेना, सो that इस तरह से जो भी नोटिफिकेशन अपडेट आएंगी रिलेटेड टू BHU और cuet और nta, उसके बारे में आपको सारे अपडेट्स हमारे चैनल पे मिल जाएंगे। अब हम लोग मिलेंगे हमारे नेक्स्ट क्लास में। आज के लिए बस इतना। Thank you so much.